फ्रेंड्स, फुल स्क्रीन और फुल एचडी में इस वीडियो को देखना है आपको। ये आप देख रहे हैं टॉपर की कॉपी, एलिमेंट ऑफ साइंस का आंसर आपके 2020 एग्ज़ाम का जो पेपर हुआ था उसके टॉपर की कॉपी है। यहाँ पे इसके आंसर्स हैं आपके सामने और जो चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी, तो उन चीज़ों को आप सुन लेना। सबसे पहले आपको क्वेश्चंस के आंसर जो लिखने हैं बिल्कुल साफ-साफ सही-सही शब्दों में और क्वेश्चन के मार्क्स बिल्कुल सही लगाने हैं। यानी कि बी ऑप्शन दे रहे हो तो बी ऑप्शन का फोर्थ है तो फोर्थ, और ए ऑप्शन का अगर फिफ्थ है तो फिफ्थ, इस तरह से आपको लिखना है। ध्यान रखना है ये चीज़ें आपको। और यहाँ पे जो वाइट कलर में ये मिटे हुए दाग हैं, ये आपके ये बताता है कि एग्जामिनर ने जो यहाँ पे आंसर के नंबर दिए थे उसको मिटा दिया गया है। ये प्राइवेसी पॉलिसी होती है इसलिए मिटा दिया जाता है। यहाँ पे जहाँ जहाँ आप वाइट कलर के स्पॉट्स देखोगे वहाँ वहाँ इसको हटा दिया गया है। ठीक है, ध्यान रखना है आपको। तो कहीं कहीं आंसर मिट जाता है इस चक्कर में, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे एक से लेकर तीन तक के आंसर आपने देख लिए। आगे जो बात बताने वाला हूँ उसको ध्यान दीजिए। यहाँ पर जो आप आंसर देख रहे हैं ये बोर्ड द्वारा चेक किया गया है, तो यहाँ से आप आंसर्स की तैयारी कर सकते हैं। 2020 एग्ज़ाम पेपर की जो आंसर की है ये आपके सामने है और 2019 का भी डाला हुआ है और 2018 का भी डाला हुआ है। तो जैसे ही आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे तो वहाँ पर आपको आपके क्लास की प्लेलिस्ट मिलेगी। उस प्लेलिस्ट की लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे जिसकी आपको आवश्यकता है। आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें जो मैं बताने वाला हूँ वो ये है कि आपको 2019 का क्वेश्चन पेपर ज़रूर सॉल्व करना है। उसका सॉल्यूशन भी हमने टॉपर की आंसर शीट में बता दिया है, तो टॉपर की आंसर शीट देखना ना भूलें। और 2019 का जो सॉल्यूशन है वो आपके इसलिए काम आएगा क्योंकि 2021 एग्ज़ाम में बहुत सारे क्वेश्चंस उसमें से आने वाले हैं। ध्यान रखना, ये बात मैं बहुत सारे वीडियोज़ में बता चुका हूँ, बार बार बता रहा हूँ, ध्यान रखना है आपको। तो 2019 का क्वेश्चन पेपर ज़रूर सॉल्व करिए। यहाँ पे आठ नंबर तक क्वेश्चन आपने देख लिए, आगे बढ़ता हूँ मैं। प्लेलिस्ट आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी और सबसे नीचे इसका पीडीएफ फाइल अगर आपको चाहिए, जो आंसर शीट अभी आप देख रहे हैं तो इसका पीडीएफ भी आप डाउनलोड वहां से कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले आपको अपने प्लेलिस्ट को विजिट करना है। अगर आप इस चैनल पर आए हैं और आपने प्लेलिस्ट विजिट नहीं किया तो सबसे बड़ी गलती आप कर देंगे। प्लेलिस्ट में हर चीज़ अवेलेबल कराई गई है, आपके Question Bank अवेलेबल कराए गए हैं, आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स हैं और उनके सॉल्यूशंस भी बोर्ड टॉपर के आंसर शीट के रूप में दिया गया है, तो आप उसको ज़रूर देखें। बोर्ड बोर्ड Toppers की अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है और आपके question paper answer and board सभी चीज़ एक जगह, तो मतलब आपको दिक्कत नहीं होगी, इधर उधर भागने की ज़रूरत नहीं है। आपको बस एक बार प्लेलिस्ट ओपन करना है और आपको हर चीज़ मिल जाएगी। आपके पास समय होना चाहिए कि आप उसको पढ़ पाते हैं या नहीं पढ़ पाते हैं। तो यहाँ पर जो आप आंसर देख रहे हैं, देखिए पूरे के पूरे जो क्वेश्चन है उनके आंसर सही ढंग से दिख मतलब लिखे गए हैं। और दूसरी चीज़, आपकी राइटिंग जो है इतनी ठीक होनी चाहिए कि आपको अगर आठवीं नौवीं का कोई बच्चा आपकी आंसर शीट पढ़े तो उसको समझ में आ जाए, बस इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। मतलब कि आपकी आंटर, आ, मतलब राइटिंग अगर बहुत अच्छी है तो ये तो उससे अच्छी बात हो नहीं सकती, लेकिन किसी की राइटिंग थोड़ी ख़राब होती है तो उसको जब आंसर लिखना है तो आंसर लिखते समय ये सावधानी बरते कि उसका अगर आठवीं क्लास या नौवीं क्लास का बच्चा उसकी कॉपी लेके पढ़ता है तो वो आराम से पढ़ सके। तो एग्जामिनर भी आप समझ लीजिए, एग्जामिनर को भी आपकी साफ़ राइटिंग पसंद है ताकि वो समझ सके कि आपने लिखा क्या है।
अगर आप लिखने में लापरवाही करते हैं, अगर आप साफ नहीं लिखते तो एग्जामिनर को समझ में नहीं आएगा, तो वो आंसर के नंबर नहीं देगा, आपने सही भी लिखा होगा तो। तो आपने जो लिखा है वो उसका एक्सप्रेशन सही होना चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 16 का यहाँ पे आंसर देख रहे हैं, उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 18 का आंसर बताया गया है यहाँ पे। तो जो चीज़ मैंने बताई उसको आपको ध्यान रखना है। आपके 2019 का क्वेश्चन पेपर ज़रूर पढ़ें और आप अभी जो प्री बोर्ड आपके एग्ज़ाम होने वाले हैं तो प्री बोर्ड एग्ज़ाम को आपको देना है और उससे आपको पैटर्न पता चलेगा कि एग्ज़ाम में पैटर्न कैसा फॉलो किया जाएगा। उसके अलावा प्री बोर्ड का जो एग्ज़ाम पेपर है उसमें से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपके बोर्ड में, आएंगे ज़रूर, दो चार क्वेश्चन आते हैं प्री बोर्ड में से। तो प्री बोर्ड एग्ज़ाम पेपर को अगर आप सॉल्व करवाना चाहते हैं तो जैसे आज आपका एग्ज़ाम होगा तो आज ही आप शाम को जब आपका एग्ज़ाम कंप्लीट हो जाएगा तो शाम को घर जाने के बाद में आप उसकी साफ-साफ फ़ोटो खींच करके हमारे WhatsApp number eight four six nine zero double two five six eight पर उसकी फ़ोटो भेजेंगे, साफ-साफ सारे पेजेस की, एक से लेकर पहले पेज से लेकर आखिरी पेज तक की साफ-साफ फ़ोटो भेज देंगे। तो उसकी आंसर की बना करके पीडीएफ के रूप में डाल दूंगा, यानी कि आपको आंसर की लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लिखा लिखाया आपको पीडीएफ की फॉर्म में मिल जाएगा, तो आपको दिक्कत नहीं होगी उसकी तैयारी करने में। हो सकता है उसमें से बोर्ड एग्जाम में काफ़ी क्वेश्चंस आएँ तो आप उसको तैयार कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको देख करके ये चीज़ समझ में आ गई होगी, मैंने जो इन्फॉर्मेशन दी है। वीडियो को फुल एचडी में देखना है आपको हमेशा। अगर आपको एचडी क्वालिटी सेलेक्ट करने नहीं आती है तो कोई दिक्कत नहीं है, बहुत सारी वीडियोस में मैंने बताया है, आप उन वीडियोस को देखोगे तो ऑटोमेटिक पता चल जाएगा। और दूसरी बात, अगर आपको फिर भी नहीं मिलता है कि वीडियो क्वालिटी कैसे सेट करें तो यूट्यूब पे आप बस इतना लिख दीजिए कि वीडियो को क्वालिटी को कैसे सेट किया जाए, यूट्यूब वीडियोस क्वालिटी को कैसे सेट किया जाए, बस इतना लिख के सर्च कर दीजिए, बहुत सारे वीडियो आएंगे, कोई भी एक वीडियो देख लीजिए, सबसे छोटी वीडियो आपको पता चल जाएगा। शेयर करना बिल्कुल ना भूलें ताकि दूसरे दोस्तों की आप मदद कर पाए, जैसे हमारी कोशिश रहेगी पूरे हिंदुस्तान के दोस्तों की मदद करना। Thank you very much for watching this video. Share करते रहे, पढ़ते रहे, आपके एग्जामिनेशंस के लिए बेस्ट ऑफ लक।